नमाज में कुरान पाग की एक पड़ी आयत ये छोटी तीन आयतों का पढ़ना वाजिब है इसलिए आपकी कम से कम दस सूरते याद होनी चाहिए जिससे आप अलग-लग नमाजों में अलग-लग सूरते पढ़ सके ये इतना मुश्किल भी नहीं है अगर आप चाहें और आप थोड़ी कोशिश करें तो आप दो से तीन दिन के अंदर अंदर इन दस सूरतों को बीना देखे याद कर सकते हैं क्योंकि ये काफी छोटी-छोटी सूरते हैं तो इन दस सूरतों को मैं इस वीडियो में आपको पढ़ कर दिखाऊंगा और आपको वीडियो बार-बार देखना है और इन सूरतों को याद करना है पहली सूरत है अलम तरो जिसका नाम है सूरे फील ये मक्किया है मक्के में नाजिल हुई थी इसमें पांच आयते हैं अलम यज्ञाल कैदहुम फी तगलील वा अर्सल अलेहिम तायर अबाबील तर्मीहिम भी हिजावति मिन सिज्जील दूसरी सूरत है सूरे कुरेश ये भी मक्किया है मक्के में नाजिल हुई थी इसमें कुल चार आयते है बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम लिएलाफ फोरेश लिएलाफ हिम रहलत अशिताई वा प्यायर्व तीसरी सुरत है सुर माउन ये भी मक्या है इसमें कुल साथ आयते हैं बिस्मिल्ही रह्मानी रहीम अराइत अलजी यकज्दिब बिद्दीन फजालिक अलजी यद्दी यद्दीन वला यद्दू अला ताव मिल्मिस्कीन अल्दीन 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 हम अंसलाति हम साहून अल्दीन हम युराऊन ये है सुरे कासर ये भी मक्या है इसमें कुल तीन आयते हैं सुरे काफिरून ये भी मक्या है इसमें कुल छे आयते हैं बिस्मिल्लाहिर्राह्मानिर्राहीम कुल या ऐयुहाल काफिरून ला अअबद मा ताबदून वला अना अबदून मा अबदून वला अना अबदून मा अबदून वला अन्तुम आबदून मा अबदून लकुम दीनकुम वलियदीन सूरत नासुर ये मदनिया हैं ये मदिने में नाजिल हुई थी इसमें कुल तीन आयते हैं बिस्मिल्हिर्रह्मानिर्रहीम इजा जाए नसुरून वल्फत्ष वरायत अनास यदुलून फी दीन लाह अफवाजा फसबिह बहंदी रबीका वस्तगफिर इन्नहु कान तव्वाबा सुरत लहब ये मक्कीया हैं मक्के में नाजिल हुई थी इसमें कुल पांच आयते हैं बिस्मिल्ह रह्मान रह्मान तबत यदा अबी लहब वतब मा अगना अन्हु मालु वमा कसब स्यास लानार उता लहब वम्रातु हम्मालत अन्हात वी जीदिहा हबल मिम मसद सुरत अख्लास ये मक्कीया है मक्के में नाजिल हुई बिस्मिल्ह रह्मान रह्मान रह्म कुल हुआ अहद अल्लाह समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल्लह कुफवण अहद सुरत अल्फलक मक्कीया इसमें कुल पांच आयते हैं बिस्मिल्ह रह्मान रह्म कुल आयूद बरब फलक मिन शर्मा खलक वा मिन शर्वासिक इजा वा मिन शर्मा साथ फिल रुकद वा मिन शर्र हासिद इजा हसद सूरत अन्नास मक्कीया इसमें कुल छै आयते हैं बिस्मिल्ह रह्मान रह्मान रह्म कुल आयूद बरब इन्नास मलिक इन्नास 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 इलाह इन्नास मिन शर्र वस्वास इन्नास अल्दी युवस तो आपको ये दस सूर्थे याद कर लेनी है पहले आप इनको देखकर याद करेंगे जब आप देखकर इनको सही पढ़ने लगेंगे तब आपको ये बिना देखे याद करनी है इसी में चारो कुल भी है जैसे के इन चारो कुल के पढ़ने के बहुत ज्यादा फाइदे आए है जैसे के अगर आप रोजाना सुबह में इन चारो सूर्थों को पढ़ेंगे तो दिन भर आपको कोई भी चीज नुकसान नहीं पहुँचा सकती और अगर आप शाम में पढ़ेंगे तो सुबह तक आपको कोई भी चीज नुकसान नहीं पहुँचा सकती तो आपको ये दस सूर्थे याद कर लेनी चाहिए और इस मेंसे जो चार सूर्थे हैं जिने कुल कहा जाता है चारो कुल ये आपको रोजाना सुबह में पढ़नी चाहिए झाले